Hello friends, welcome back to VK study platform. तो दोस्तों आज हम शुरू करेंगे algebra, और algebra आपको पता है कि एडवांस लेवल का ये चैप्टर है। बेसिक लेवल में जितने चैप्टर बने थे सब कंफर्म करा दिया हूँ, एक एक पॉइंट आपको क्लियर कराया हूँ। क्लास देखते होंगे तो आपको कभी लाइफ में भूलने वाला नहीं है। किसी भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होता है उसका मेथड जानना। किसी भी एग्जाम की तैयारी आप कर रहे हैं, मान लीजिए यूपी लेखपाल की वैकेंसी आने वाली है, बीडीओ की वैकेंसी आने वाली है, किसी भी की तैयारी कर रहे हैं, Bank, एसएससी, Railway, मैथ में सबसे बेटर होता है अगर आप उसका कॉन्सेप्ट जान लेते हैं, अगर आप उसका कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेते हैं मैथ में जो चैप्टर आता है तो हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन को आप सॉल्व कर लेंगे। अगर आप कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं करते हैं तो एक भी क्वेश्चन आपसे सॉल्व होने वाला नहीं है। तो बेसिक सबसे कॉन्सेप्ट होता है, सबसे बेसिक कॉन्सेप्ट होता है उसका, और यही जानना बहुत ज़रूरी होता है मैथ में। तो बहुत ही अच्छे तरीक़ा से एक एक पॉइंट आपको क्लियर कराया हूँ, जितना क्वेश्चन कराया हूँ, टाइप कराया हूँ, सब टाइप को मैं आपको बताया हूँ ट्रिक के द्वारा सॉल्व करने का तरीका। आप क्लास देखते होंगे तो आपको समझ में भी आता होगा, बहुत ही मज़ा आता होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है किसी भी एग्जाम के लिए। आज हम शुरू करेंगे algebra, और algebra भी दोस्तों बहुत ही मस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी किसी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, बहुत ही मज़ा आने वाला है आज भी। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। तो आइए दोस्तों, क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले पहले हम इसका बेसिक समझ लेते हैं। कुछ फार्मूला इसका बेसिक है जो आपको रखना है, क्योंकि algebra जो है ना, बीजगणित जो है, उसमें फार्मूला जो बहुत ज़रूरी है। कितना भी ट्रिक उसमें लगाएंगे फार्मूला आपको मिलता ही है सॉल्व करने में। और किसी भी एग्जाम में इसका ये अहम रोल होता है, इंपॉर्टेंट एडवांस लेवल पर इसलिए बन जाता है कि किसी भी एग्जाम में एसएससी, बैंकिंग, Railway, किसी भी एग्जाम में दोस्तों आप जब प्रिपरेशन इसकी कर रहे हैं, दो से तीन क्वेश्चन कंपलसरी आना है algebra से। दो से तीन क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन algebra से आता है, ये दिमाग में रखिएगा। इसीलिए ये लंबा क्लास चलेगा, जितना टाइम लगेगा क्लास चलेगा, और बहुत ही अच्छे से एक एक टाइप क्लियर कराऊंगा इसमें किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। तो चलिए आइए पहले बेसिक देखते हैं। ए प्लस बी का होल स्क्वायर तो आपको पता ही होगा क्या होता है, A square plus two A B plus B square. दोस्तों इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, बहुत कंफ्यूजन होता है, बहुत लोगों को ये कंफ्यूजन होता है कि A square plus B square plus two A B होता है कि A square plus B square minus two A B होता है। कोई दिक्कत नहीं, दोनों में से कोई आप लिख सकते हैं। जैसे इस पे एक एग्जाम्पल लेके देखिएगा, two square plus three square plus two into two into three, A बराबर टू और बी बराबर थ्री लीजिएगा तो इसको सॉल्व कीजिए, four plus nine plus twelve और ये हो जाएगा ट्वेंटी वन और ट्वेंटी फाइव आएगा इसका, ठीक है। अगर मान लीजिए दोस्तों इसको हम बीच में करके सॉल्व करें तो भी 25 आएगा, तो कोई मान में परिवर्तन नहीं होता है, बीच में रखिए चाहे बाहर रखिए, कंफ्यूजन क्लियर हो गया। नेक्स्ट वाला आता है A square minus two A, A minus B का होल स्क्वायर क्या होता है, तो A square minus two A B plus B square. Plus वाले में आप टू ए बी को प्लस रखते थे और बी थी माइनस वाले माइनस, अब कैसे माइनस आना आया है ये भी जानना है, तो आइए हम जानते हैं इसको कैसे माइनस आया है। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है, फार्मूला क्या होता है, ए स्क्वायर, ए का स्क्वायर, बी है तो प्लस लगाइए, माइनस बी का स्क्वायर कीजिए, बस आप प्लस लगाते जाइए, जो साइन के साथ जो है उसको रखते जाइए, उसके बाद बन जाएगा आपको प्लस फिर लगाइए टू ए आपका प्लस के साथ है ए लिखिए, बी आपका माइनस के साथ है माइनस बी लिखिए, इसको सॉल्व कीजिए, A square plus minus B का स्क्वायर करेंगे तो बी आएगा, बी का स्क्वायर आएगा और ये minus plus minus two A B, देखिए आ गया माइनस टू ए बी आ गया। तो दोस्तों आप इसको ए को पॉजिटिव और पॉजिटिव रखिए, बी निगेटिव और निगेटिव रख के आप बता सकते हैं कि माइनस आएगा प्लस, तो इसलिए इस फार्मूला को बनाया गया। बात clear. A square minus B square का आपको पता होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी, ये सब बेसिक है, इतना आपको जानना जरूरी है। ए प्लस बी का होल क्यू का होता है A cube plus B cube plus three A B bracket में ए प्लस बी, प्लस वाला में सब प्लस रहता है। ए माइनस बी का होल क्यू होता है ए स्क्वायर, सॉरी दोस्तों स्क्वायर नहीं होगा, ए क्यू होगा क्योंकि क्यू में क्यू रहता है। तो A cube minus B cube minus three A B bracket में ए प्लस बी, एक लर्न हो गया तो माइनस वाला को माइनस में रख देते हैं। A cube minus B cube का होता है ए प्लस बी ब्रैकेट में A square plus A B minus B square, जब इसको मल्टीप्लाई करके आप सॉल्व करेंगे तो इतना आ जाएगा, ठीक है। तो A plus minus B minus है तो माइनस रखेंगे, बाकी वाला A square plus B square plus A B रखेंगे, प्लस इसमें होता है। और A cube plus B cube का होता है ए प्लस बी एक ब्रैकेट में A square minus A B plus B square. ये आपका बेसिक था, इसको लर्न कीजिएगा। आप चलिए चलते हैं आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो आइए दोस्तों देखिए पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा है, हमको नहीं दिखेगा क्योंकि एडिटिंग पर लगाया। तो पहला क्वेश्चन देखिएगा, पहला क्वेश्चन है आपका एसएससी टेन प्लस टू लेवल में दो हज़ार ग्यारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। कई बार क्वेश्चन रिपीट किया हुआ है, दो हज़ार ग्यारह में भी, दो हज़ार पंद्रह पंद्रह में भी लमसम पूछा था, Railway में क्वेश्चन पूछा हुआ था, बहुत बार रिपीट किया। तो देखिएगा कह रहा है यदि x minus y equal x plus y upon seven, x minus y equal x plus y upon seven equal x upon x y upon four, तो कह रहा है कि यक्स वाई का मान क्या होगा। इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। कह रहा है यदि x माइनस वाई बराबर x plus y upon seven equal x y upon four, तो एक्स वाई का मान। इस पे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है इस टाइप पे, तो टाइप नंबर आपका फर्स्ट था, टाइप नंबर फर्स्ट था। देखिए इसको सॉल्व करने के लिए दोस्तों एक बात ध्यान में रखिएगा कि अलजेब्रा को सॉल्व करने के लिए आपका कैलकुलेशन बहुत फास्ट होना चाहिए, प्रैक्टिस आपको ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि इसमें जब ट्रिक भी अप्लाई करेंगे तो उस पर ज़्यादा प्रैक्टिस लेता है। इसको देखिएगा कैसे सॉल्व करते हैं। कोई भी अचर पद इनको इक्वल मान लीजिए, मान लीजिए x माइनस वाई बराबर के, समीकरण एक बना लीजिए, x प्लस वाई बराबर सेवन के समीकरण दो बना लीजिए, और एक्स वाई बराबर के समीकरण तीन बना लीजिए। फोर के हो जाएगा ना, फोर के, इसको फोर में मल्टीप्लाई, जैसे देखिएगा कैसे आया है, तो x plus y, x plus y upon seven equal जब के माने हैं तो के का मल्टीप्लाई कर देंगे सेवन के, वैसे ही एक्स वाई या अपान फोर इक्वल के मान लीजिए, के को मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। कोई दो समीकरण लेके हल कीजिए, जिसको आपको ले आना है मान, आपको ले आना है क्या, एक्स वाई, तो एक्स वाई को आप छोड़ दीजिए, उसको लेके नहीं हल कीजिए। इस समीकरण को हल कीजिए, पहले का स्क्वायर करके दूसरे समीकरण का स्क्वायर करके पहले में से माइनस कर दीजिए, तो x प्लस वाई का whole square minus x minus y का होल स्क्वायर इक्वल सेवन के का होल स्क्वायर माइनस के का होल स्क्वायर, ठीक है। क्यों या अब ये देखिएगा एक फंडा यहाँ पे बनता है कि हम इसका स्क्वायर क्यों करेंगे, तो एक बात ध्यान में रखिएगा दोस्तों, जब आप स्क्वायर करेंगे तभी आपको एक्स वाई मिलेगा, क्योंकि स्क्वायर में ही एक्स वाई होता है, टू एक्स वाई होता है ना, तो एक्स वाई आपको लेके आना है, इसलिए स्क्वायर करके माइनस कर देंगे। इसका हो जाएगा x square plus y square plus two x y minus x square, और यहाँ पे देखिएगा plus y square minus two x y equal सात सत्ते उनचास के स्क्वायर माइनस के स्क्वायर, ठीक है, उनचास के स्क्वायर और ए इसका तो के है, ठीक है, यहाँ तक clear. X square plus y square plus two x square minus x square minus y square और प्लस टू एक्स वाई, और ये हो जाएगा के, इसको आप जब माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा फोर्टी एट के स्क्वायर, यही ना आएगा फोर्टी एट के स्क्वायर, यहाँ तक क्लियर। एक्स स्क्वायर से x square cancel, y square से वाई स्क्वायर कैंसिल, हमको एक्स वाई का कैंसिल करके हमको बस एक्स और इंटू वाई में मान लेके आना था। इसको जब आप एड करेंगे तो four x y equal forty eight k square आ गया, ठीक है, four x y equal forty eight k square आ गया। अब इधर आइए, x square x y, x y बराबर दिया है दोस्तों फोर के, दोनों व्यंजक के आ गया, के का मान यहाँ से निकाल सकते हैं, तो एक्स वाई बराबर रख दीजिए फोर इंटू फोर के बराबर फोर्टी एट के स्क्वायर, ये हो जाएगा सिक्सटी के बराबर फोर्टी एट के स्क्वायर। के पावर वन है, के स्क्वायर इधर है तो के से एक पावर कैंसिल हो जाएगा, तो ये आपका आ जाएगा sixteen equal forty eight k, और यहाँ से के का मान आ जाएगा सिक्सटीन अपान फोर्टी एट।
ठीक है। और इसका जब मान आप कट करेंगे तो सोलह करने सोलह, सोलह तीन अड़तालीस, वन अपान थ्री आ गया के का मान, के का मान थ्री आ गया। पूछ रहा है एक्स वाई का मान ज्ञात कीजिए, तो इसमें रख दीजिए एक्स वाई का मान समीकरण तीन में रखने पे, तो के का मान रखिए four into one upon three, तो फोर अपान थ्री आपका आंसर आ गया, कोई दिक्कत नहीं। एक्स वाई बराबर फोर के है तो फोर के में रख दीजिए, फोर अपान थ्री आपका आंसर आ गया, ठीक है। ये तो कंफर्म हो गया, एकदम बेसिक था। इसको ट्रिक के द्वारा आप कैसे अप्लाई करेंगे, तो ये तो बात क्लियर, पहले इतना जानिए ये तो क्लियर हो गया, ठीक है। इसको ट्रिक के द्वारा अप्लाई करने के लिए क्या करेंगे, तो जो पूछ रहा है उसका जो हर है उसको आप ऊपर रख दीजिए और इसका जो हर है इस हर में से इस हर को माइनस कर दीजिए, नीचे रख दीजिए, ठीक है। ट्रिक द्वारा एक सेकेंड में क्वेश्चन सॉल्व। ठीक, समझ में आया क्या? जिसका मान पूछ रहा है उसको आप ऊपर रखिए फोर, उसके हर को, और इनका जो हर दिया इस समीकरण में दो ही हर दिया है तो सेवन माइनस फोर कर दीजिए, फोर अपान थ्री आंसर। बात क्लियर, कोई दिक्कत नहीं, ठीक भी पता चल गया। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। कह रहा है कि यदि x square minus y square बराबर अस्सी और एक्स माइनस वाई बराबर आठ हो तो यक्स और वाई का औसत ज्ञात कीजिए। ये आपका पूछा हुआ है एसएससी स्नातक टीयर टीयर फर्स्ट में दो हज़ार तेरह में, ठीक है। और ये दो हज़ार तेरह में कई बार क्वेश्चन रिपीट किया हुआ है। तो दिया है x square minus y square बराबर अस्सी, x square minus y square बराबर अस्सी, और दिया है एक को यक्स माइनस वाई बराबर एट, और कह रहा है कि दोस्तों यक्स और वाई का जो एवरेज है वो हमको ज्ञात करना है। यक्स और वाई का जो एवरेज है वही हमको ज्ञात करना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। ट्रिक इसको अप्लाई कीजिए, इसको बेसिक से सॉल्व नहीं करेंगे तो हम ट्रिक इस पर अप्लाई करते हैं। X square minus y square आपको दे दिया है और यक्स माइनस वाई स्क्वायर दिया है, और यक्स वाई का एवरेज आपको पूछ रहा है। एवरेज मतलब यक्स प्लस वाई करेंगे अपान वन टू टू डिजिट है, टू से मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब इतना जब हम करेंगे तो हमको एवरेज पता चल जाएगा। तो हमको यक्स और वाई हमको निकालने की यहाँ से जरूरत नहीं है इस समीकरण से, हम डायरेक्ट एक्स प्लस वाई निकालेंगे। यही आपका ट्रिक आता है। बेसिक से आप इसमें एक्स और वाई निकालेंगे अलग अलग, लेकिन हमको निकालने की जरूरत नहीं है, हम डायरेक्ट एक्स प्लस वाई निकालेंगे और तुरंत इसका मान दो मिनट में आ जाएगा। बात तो क्लियर। देखिए एक्स प्लस वाई पूछ रहा है, एवरेज एक्स वाई का पूछ रहा है, तो एक्स प्लस वाई आपका एवरेज होगा अपान टू, तो एक्स प्लस वाई आपको निकालना है।
X square minus Y square में जब डिवाइड करेंगे एक्स माइनस वाई से तो एक्स प्लस वाई आएगा। एक्स स्क्वायर माइनस वाई को लिख सकते हैं, देखिएगा X square minus Y square को लिख सकते हैं एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई, और आपका है ये है एक्स माइनस वाई। इतना तो आपको निकालना था, इसका इक्वल आप कर देंगे अस्सी अपान आठ, क्योंकि इसका अस्सी इसका एक्स वाई से X Y cancel, X Y आ गया, एक्स वाई हमको निकालना था, एक्स वाई मान आ गया, एक्स वाई बराबर आपका आ गया दस, एक्स प्लस वाई का मान आ गया टेन, एवरेज पूछ रहा है, डिवाइड कर दीजिए टू से फाइव पेंसिल। दो सेकेंड का क्वेश्चन है, कोई आपको दिक्कत नहीं होना चाहिए, इसको दिमाग में बैठा लीजिए। ऐसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछता है, तो जब ऐसे क्वेश्चन पूछे यहाँ पे प्लस भी देगा तो आप माइनस ज्ञात कर लेंगे, उसके बाद यहाँ प्लस देगा तो उसको आप इजी कर लेंगे, प्लस देगा तो सॉल्व हो जाएगा। तो बात क्लियर, ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा हुआ है, मस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान में रख लीजिएगा, ठीक है। SSC cgl का एक क्वेश्चन द्वारा तेरह का है, तब सोचिए इंपॉर्टेंट होगा, किसी भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो बात क्लियर हो गया कैसे लर्न करेंगे। बस आपको एवरेज पूछ रहा है, एवरेज आपको पता है प्लस होता है तो प्लस का मान ज्ञात कर लीजिए। डायरेक्ट यहाँ से एक्स वाई का मान नहीं ज्ञात करना, एक्स प्लस वाई का मान ज्ञात कर लीजिए, आपको दिख ही रहा है, क्वेश्चन देख के पता चल जाएगा तुरंत एवरेज। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। तो आज पहला क्लास था और आई होप कि आज, आज का क्लास आपको अच्छा लगा होगा। कल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिर नेक्स्ट क्लास में दोस्तों चार से पांच टाइप का क्वेश्चन लेके, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके, तो अंत तक देखते रहिएगा। कल भी बताया हूँ कि अलजेब्रा क्लास जितने दिन चलेगा बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा, टिक के द्वारा और बेसिक के द्वारा दोनों बताऊंगा आपको, घबराने की बात नहीं है, सब कोर्स क्लियर हो। वीडियो पसंद है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो वीडियो पहली बार देख रहा हूँ सब्सक्राइब करके बेल प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही मज़ेदार वीडियो आपको मिलते रहते हैं आपके इस चैनल पे। तब के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। और हाँ हाँ शेयर करना नहीं भूलिएगा।